हाई फ्रेंड्स देखिए आज कलरफूड स्वेटर के डिजाइन लेकर आई हूं बहुत ही खुब सूरत डिजाइन है उमीद करते हूं आप सभी को जरूर पसंद आएगा यह डिजाइन बच्चों के स्वेटर के लिए बहुत ही खुब प्यारा डिजाइन है यह तो जैसे हम बनाते रहते हैं स्वेटर तो क्या होता है कि थोड़ थोड़ा उन बच जाता है तो उसको इसमें यूज करके खुब सूरत एक स्वेटर बनाईए इस डिजाइन से बहुत ही प्यारा लगेगा यह आप दो कलर के भी बना सकते हैं अगर उन ज्यादा है तो थोड़ा के तरब से हैं और वीडियो मेरा पहली बार देख रहा है सबस्क्राइब अगर हमारे चैनल को नहीं किये हैं तो प्ली सब्सक्राइब करना मत भूली सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल ऐकन को जरूर प्रेस किजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन आप देखिए पहले हम क्या करेंगे यहां पर यह तीन फंदा सिधा बुनेंगे एक फंदा सिलिप कर लिए अब तीन फंदा हम सिधा बुनेंगे एक दो तीन फंदा सिधा दो को एक करेंगे यहां पर दो को एक करेंगे और यहां पर एक जाली देंगे एक जाली आ गया एक शिदा फुनेंगे सक्षि यहां पर जाली को मततंच करेंगे इस तरह से जाली देते हुए, दो को 1 करेंगे, यह देखिए, तीन फंदा, 1, 2, 3, तीन फंदा सिधा, दो को 1 किए, ऐक जाली अगया, एक, दो, दो फंदा भीच में सिधा आगया, एक जाली, दो को 1 किए, अब यहाँ पर हम क्या करेंगे एक, दो, तीन, चार, चार फंद सिधा लेंगे और हम अब इधर से दो को एक करेंगे, सलाई को सिधे के तरफ से डालेंगे, दो को एक कर दिये, अब यहां पर एक जाली देंगे एक, दो, दो फंदा सीध़ा आ गया, धागा अपने तरफ, अब फीर हम यहा पर दो को एक करेंगे, एक जाली देते और दो को एक कर दीए, अब तीन फंदा हम सीधह भूनेंगे, तीन फंदा सीधा हो गया, एक यह लास्ट का है तो उसको भी हम सीधा बुनेंगे, उल्टे की तरफ से पूरा रो उल्टा बुनके कम्पलीट करेंगे, यह देखिए, उल्टे की तरफ से उल्टा उल्टा बुनके कम्पलीट हो गया, अब सीधे की तरफ से देखिए, सीधे की और यहां पर एक जाली देंगे अब बीच में एक, दो, तीन, चार चार फंदा सीधा आ गया और एक जाली यहां देंगे जाली देते हुए दो को एक करेंगे यह जाली आ गया दो को एक कर देंगे अब फिर यहां पर हम दो फंदा सीधा बुनेंगे एक, दो, फिर हम दो को एक करेंगे, फिर यहां पर एक जाली देंगे, और यहां पर चार फंदा हम सीधा बुनेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदा सीधा, फिर हम यहां पर दो को एक करेंगे, जाली देते हुए दो को एक करेंगे, बहुत ही असान डिजाइन है यह, और बहुत प्यारा लगता है बनने के बाद सुवेटर पर तो देखिए इसको कम्प्लीट कर लिए अब उल्टे के तरफ से क्या करेंगे उल्टा उल्टा भूनके कम्प्लीट करेंगे यह देखिए उल्टे के तरफ से पूरा रोग कम्प्लीट होगे अब सीधे के तरफ से फिर हम यहाँ पर एक फंदा सीधा भूनेंगे अब यहाँ पर हम दो को एक करेंगे दो को एक कर दिये धागा अपने तरफ अब यहाँ पर हम जाली देते हुए इसको भूनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे फंदा सीधा, धागा अपने तरफ, अब यहाँ पर हम दो को एक करेंगे, जाली देते हों, यह जाली आगया, दो को एक कर देंगे, अब यहाँ पर फिर हम दो को एक करेंगे, धागा अपने तरफ, अब इस फंदा में हम जाली देंगे यहां पर इस फंद्दा में जाली देंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे फंदा उल्टा शॉरी सीधा, अब यहां पर फिर हम दो को एक करेंगे जाली देते हुए, और एक फंदा सीधा बुनेंगे, यह लास्ट का है तो इसको भी हम सीधा बुनेंगे, उल्टे के के तरफ से पूरा रो उल्टा बुनके complete करेंगे अब देखिए उल्टे के तरफ से पूरा रो complete हो गया अब शीधे के तरफ से यहां पर हम 6 सलाही बुनने के बाद दूसरा धागा जोडएंगे तो यहां पर धागा जोड़ लिए अब इसको हम इस तरह से बनाएंगे यह से 2 3 4 5 6 7 8 8 पंद सीधा अब फिर हम 2 को सिलिप करेंगे यहां पर 2 को सिलिप करेंगे फिर हम 8 पंद सीधा बोनेंगे पंद सीधा अब फिर यहां पर हम क्या करेंगे तीन का सिलिप कर लिए अब देखिए इधर से उल्टे के तरफ से हमईਸ तरफ बनाएंगे फिर यहां पर हम 2 को सिलिप करेंगे इधर से और अब हम क्या करेंगे धागा पीछे करेंगे धागा को पीछे करेंगे और ुसरी टैसности दो कि इस तरह से फिर 8 फंदा सीधा बुनेंगे, 1,2,3,4,5,6,7,8, 8 फंदा सीधा होगया, अब फिर हम 3 फंदा सिलिप करेंगे, धागा पीछे करेंगे, अपने तरब और 3 फंदा हम सिलिप कर लेंगे, तो 3 फंदा सिलिप कर लिए, अब फिर देखिए इसको, फिर हम 3 फंदा को दूसरे शलाइपर ले लेंगे और इधर से सिधा सिधा बुनेंगे 4, 5, 6, 7, 8 फिर हम 2 फंदा सिलिप करेंगे फिर 8 फंदा सिधा बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 फिर 3 फंदा को सिलिप कर लेंगे इसी तरह फिर हम इधर से बनाएंगे उल्टे के तरफ से 3 फंदा सिलिप करेंगे और फिर यहाँ पर हम सिधा सिधा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे और यहाँ पर सिधा सिधा बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 फिर 2 फंदा सिलिप कर लेंगे और फिर धागा पीछे करेंगे 8 फंदा सिधा बुनेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 धागा अपने तरफ करेंगे 3 फंदा सिलिप कर लेंगे अब फिर क्या करेंगे यहाँ पर यह देखिए अब हुआट वला धागा से बुनेंगे इससे अब हम सिधा सिधा बुनेंगे पुरा रो सिधा सिधा भुनेंगे कम्प्लीट करेंगे इससे कि इस New ChildS legit Magnus त ये सीधा सिधा बुन्के complete कर लिए हिरे नियुक्व ये य और पूरा रों उल्टा उलटा पुनेंगे तो ये देखिए ग्वाड की तरफ से उल्टा उल्टा पुनेके complete कर लिए और सीधा के तरफ सीधे के तरफ से हम इस तरह बनाएंगे अब यहां पर हम दो फंदा सीधा बनेंगे एक दो फंदा सीधा हो गया अब क्या करेंगे यहां पर दो को एक करेंगे जाली देते हुए दो को एक करेंगे यह 2 को एक कर दिए, बीच में देखिए 1,2,3,4, 4 फंद सीधा आ गया और फिर हम 2 को एक करेंगे, यहाँ पर 2 को एक कर दिये, अब फिर हम इस फंदा में जाली देंगे, एक फंदा और सिधा बुनेंगे, फिर यहाँ पर 2 को एक करते हुए जाली देंगे, एक जाली आ गया, 2 को एक कर दिये, फिर हम 4 फंदा सिधा बुनेंगे, 1, 2, 3, 4, फिर यहाँ पर 2 को एक करेंगे, यह दो दो फंदा सीधा यह लास्ट का है तो इसको भी सीधा बुनेंगे उल्टे के तरफ से पूरा रो उल्टा बुनके कम्प्लीट करेंगे उल्टे के तरफ से पूरा रो कम्प्लीट होगे अब सीधे के तरफ से सीधे के तरफ से अब यहाँ पर हम यह देखिए एक, दो, तीन, तीन फंदा सीधा धागा अपने तरफ, अब फिर हम दो को एक करेंगे, जाली देते हुए, और फिर एक, दो, दो फंदा सीधा, फिर हम दो को एक करेंगे दो को एक कर दिये अब यहां पर फिर हम एक जाली देंगे 1,2,3,4, 4 फंदा सीधा इसी तरह फिर हम इसको बनाएंगे 2 को एक करेंगे जाली देते हुए और फिर यहां पर एक, दो, दो फंदा सीधा, फिर हम बीच में यहाँ पर दो को एक करेंगे, और यहाँ पर जाली देंगे, एक, दो, ती, यह लास्ट का है, तो इसको भी हम सीधा बुलेंगे, उल्टे के तरफ से पूरा रो उल्टा बुलेंगे, यह देखिए, उल्टे के तरफ से पूरा रो तो complete हो गये अब सीधा के तरफ से 4 पंदा हमने सीधा बुल लीए एक दो तीन चार चार पंदा सीधा अब यहाँ पर क्या करेंगे कि 2 इक करेंगे जाली देते हुए फीर 2 को एक करेंगे 2 को एक कर दिये अब यहाँ पर हम जाली देंगे एक दो तीन चार पांच छे छे फणता सीधा फेर हम यहाँ पर जाली देते हुए दो को एक करेंगे यह देखिये और फेर यहाँपर दो को एक करेंगे अब यहाँपर जाली देंगे 1 2 3 4 चार पंदा सीधा यह लास्ट का है तो इसको भी हम सीधा पूनेंगी उल्टे के तरफ से पूरा रो उल्टा बुनके complete करेंगे यह देखिए यह बन गया उल्टे के तरफ से पूरा रो उल्टा उल्टा अब हम क्या करेंगे यहां पर हम दूसरा धागा आप जोड़ेंगे जैसे यहां पर मैं जोड़ी थी तो अगर आपके पास उन है तो जोड ल तो इसी कलर से फिर मैं अब देखिए यहां पर हम तीन फंदा सिलिप करेंगे तीन फंदा सिलिप कर लिए अब इस फंदा से हम शुरू करेंगे बुनाई एक दो तीन चार शोरी तीन अब यहां पर यहां पर 5 फंद हम बुनेंगे इस कलर से एक फंद सिलिप करेंगे और 5 फंद इस दूसरे कलर से बुनेंगे एक दो तीन चार पांच पांच फंद यहां दूसरे कलर आ गया अब फिर हम दो फंद यह सिलिप कर लेंगे फिर देखिए एक दो तीन चार पांच छे साथ आट सेम रिपीट इसी तरह करना है जैसे यहां पर बनाये थे यह सेम उसी तरह इसको भी बनाना है अब यहां पर यह दो फंद हम सिलिप करेंगे फिर इसको पांच फंद हम सिधा बूनेंगे एक दो तीन चार पांच यह लास्ट का है तो इसको हम सिलिप कर लेंगे उल्टे के तरफ से पूरा रों हम सिधा सिधा बूनेंगे धागा पीछे करेंगे और फिर इस तरह से बनायेंगे पांच फंद हम सिधा फिर हम धागा आपने तरफ लाएंगे दो फंद हसिलिप करेंगे और फिर आठ पंद हसिलिप करेंगे एक दो तीन चार पांच फंद हसिता पूनेंगे फिर धागा अपने तरफ दो फंदा सिलिप करेंगे फिर यहां पांच फंदा सीधा बुनेंगे एक दो तीन चार पांच यह लास्ट का है तो इसको हम सिलिप कर लेंगे इसी तरह से अब फिर हम आगे दूसरा रो बनाएंगे जैसे यहां पर बताई थी सेम रिपीट करना है इसको बताई थी सेम रिपीट इसी तरह करना है यह देखिए यह सेम बन के त्यार हो गया यह देखिए तो दो कलर से भी अच्छा लग रहा है और कलरफुल बनाएंगे तो भी अच्छा लगेगा उमीद करती हैं मेरा वीडियो जरूर पसंद आया होगा आप सबको प्लीज अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिए सब्सक्राइब कर लिजिए बेल एकन को प्रेस किजिए ताकि मेरी वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे और स्वस्त रहें खुश रहें फिर मिलती हूँ मैं कुछ नहीं डिजैन लेकर अब सभी के साथ